हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छा हूँ। Myself CA Vishal Bhattad, faculty of indirect taxes from V Smart Academy. दोस्तों, those who are doing CA, CMA, CS final and going to appear in May, November और जून दिसंबर 25 एग्जामिनेशन, उन्होंने अपने फर्स्ट ग्रुप के या अदर सब्जेक्ट के क्लासेस खत्म कर दिए होंगे या खत्म होने में होंगे और अब बारी है डीटी और IDT की। सो दोस्तों, ओके, यहाँ मई नवंबर 25 के लिए IDT की बैचेस जो है वो कब से आने वाली है उसके बारे में हम बात करेंगे। हाँ, those who are going to appear in November 24 examination, तो उनके क्लासेस कैसे अवेलेबल होंगे इससे रिलेटेड आपको एक सेपरेट वीडियो आएगा। Stay tune with my YouTube channel think GST think Vishal sir. तो चलिए बात करते हैं मई नवंबर 25 एग्जाम के लिए मैं IDT batch, IDT in depth regular batch. चलिए बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे। So IDT in depth regular batch ये स्टार्ट होने जा रहा है from the first of August 2024। इसके पहले मैंने एक वीडियो यहाँ पे ब्रॉडकास्ट किया था जिसमें मैंने आपको डेट बताई थी या आपने वेबसाइट पे या कहीं पे भी देखी होगी ट्वेंटी सेकेंड जुलाई। पर दोस्तों आप सभी को पता है कि इस बार इलेक्शन हुआ है और इलेक्शन बाद का बजट जो है थोड़ा लेट हो गया है और वो आने वाला है ट्वेंटी थर्ड जुलाई को। आपके मई नवंबर एग्जाम के लिए अमेंडमेंट्स अप्लीकेबल होती है यहाँ थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक की, मतलब ये बजट जो है आपको DT as well as IDT दोनों में भी अप्लीकेबल रहेगा। सो that budget आने के बाद ही अब मेरी बुक अमेंड होगी और मैं, मुझे थोड़ा स्कोप मिलेगा यहाँ पे आ, पूरा बुक अपडेट करने के लिए, इसलिए बैच थोड़ा यहाँ पे पोस्टपोन कर दिया गया है और हमारा बैच जो स्टार्ट होने वाला है वो फर्स्ट ऑफ अगस्त 2024 से स्टार्ट होने वाला है। सो, ये जो बैच है आपको live as well as recorded mode में भी मिलेगा। सो, दोस्तों ओके, आपको अगर लाइव मुझसे कनेक्ट होना है डेली बेसिस पे वो तो आप कनेक्ट हो सकते हो, साथ साथ में आपको रिकॉर्डेड बैकअप भी मिलेगा या जो स्टूडेंट्स को बाद में रिकॉर्डेड देखना है वो रिकॉर्डेड भी देख सकते हैं। इस बैच की खास बात है इसका टाइमिंग्स। इसका टाइमिंग जो रखा है इवनिंग 8:15 पीएम, जो हमारा बैच डेली बेसिस पे लाइव मोड में जो बाद में रिकॉर्ड होगा, ओके, वो डेढ़ से पौने दो घंटा चलेगा। सो, सर ये डेढ़ से पौने दो घंटा जो बैच आप ले रहे हो इसके पीछे इंटेंशन क्या है? बेटा ये आपके बेनिफिट्स के लिए है, क्योंकि आपकी आपकी आर्टिकलशिप का एंडिंग पीरियड चालू होगा, साथ साथ में आपको न्यू फाइनेंस एक्ट के हिसाब से डीटी भी करना है, तो मॉर्निंग में आपका डीटी का बैच कंप्लीट हो जाएगा और इवनिंग में आप लाइट मोड में मेरे साथ डेली बेसिस पे IDT भी कर सकते हो, मात्र डेढ़ से पौने दो घंटा। दोस्तों दूसरा बेनिफिट आपको ये है कि हमारा बैच भी डीटी के साथ ही कंप्लीट हो जाएगा, तो यहाँ पे डीटी और IDT आपका साथ साथ में चलेगा और एग्जाम के फोर टू फाइव मंथ्स बिफोर आपका डीटी IDT दोनों साथ में कंप्लीट हो जाएंगे, तो आपको एग्जाम में इनफ टाइम मिलेगा प्रिपरेशन के लिए। हाँ, कुछ स्टूडेंट्स जो है अगर बाद में डीटी के बाद IDT करना चाहते हैं या कुछ टाइम के बाद IDT करना चाहते हैं तो यस, उनके पास तो कंप्लीटली रिकॉर्डेड बैच रहेगा जो वो तीन घंटे के इसमें भी एक साथ कर सकते हैं।
चलिए, तो ये दो इंपॉर्टेंट बेनिफिट्स आपके लिए है और मैं आपको ये एश्योरेंस देना चाहूँगा कि अगर आप सिर्फ यहाँ पे डेढ़ घंटा मुझे देते हो तो IDT की प्रिपरेशन हम इतनी अच्छे से करेंगे जो हर बैच में मैं कहता हूँ इस बार 80 पार। तो डेफिनेटली IDT में 80 प्लस का हम यहाँ पे टारगेट रखेंगे। और इस बार का जो रिजल्ट लगा मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट को, अ, कि 60-70 अबव मिले हैं, बहुत सारे स्टूडेंट को 80 प्लस भी मिले हैं, बहुत सारे स्टूडेंट रैंक पे भी आए हैं। तो हमें भी इसी तरह से प्रिपरेशन करना है। नाउ नेक्स्ट बात, बात करते हैं यहाँ पे बैच के ड्यूरेशन की। इस बैच का ड्यूरेशन बहुत सोच समझ के डिजाइन किया है। 150 आवर्स में हमारे जो कॉन्सेप्ट है इन डेप्थ में बहुत अच्छे से कवर हो जाएंगे, लेकिन मैंने 25 आवर्स यहाँ पे एडिशनल प्रॉब्लम प्रैक्टिस के लिए रखा है। बेटा आप IDT के कॉन्सेप्ट तो समझ लेते हो क्योंकि आपको इंटर का भी बेस होता है और एडवांस लेवल पे फाइनल में भी IDT कवर हो जाता है, लेकिन आपको कुछ एडिशनल प्रैक्टिस होना बहुत ज़रूरी है। जैसे आप सभी को पता है कि न्यू सिलेबस में IDT जो है पेपर पेपर नंबर 5 और पेपर नंबर 6 में भी इसका बहुत अच्छा खासा पोर्शन पूछा जाता है। अगर आप इंस्टीट्यूट के मटेरियल देखते हो, साथ साथ में इस, इस बार का एग्जाम पेपर देखते हो, तो पेपर 6 में 30 टू 40 मार्क्स का वेटेज जो है टैक्सेशन को दिया है, जिसमें IDT इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो हमारी जो प्रिपरेशन होगी, हमारी प्रिपरेशन पेपर नंबर 5 के हिसाब से तो होगी ही होगी, साथ साथ में पेपर नंबर 6 की जो मैंने IDT वाला पोर्शन है उसके भी एक्स्ट्रा क्वेश्चन निकाल के लिए, तो वो भी हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। यानी हमारा यहाँ पे बहुत अच्छे से और कंप्लीट स्टडी हो जाएगा, वन स्टॉप सोल्यूशन आपको यहाँ मिल जाएगा। दोस्तों मैं आपको ये बता दूं कि अब ग्रुप 2 में जो है दो ही पेपर है, डीटी और IDT मेन। तो नो डाउट इंस्टीट्यूट का भी आपसे एक्सपेक्टेशन जो रहेगा एक बहुत स्किल लेवल पे रहेगा। और नेक्स्ट जो है लास्ट दो अटेम्प्ट के पेपर देखते हो तो IDT का पेपर भी बहुत ट्रिकी पेपर आ रहा है और आप अगर इसको अच्छे से पढ़ते हो तो ये one of the scoring subject भी बन सकता है। इसलिए ओके दोनों फैक्टर को ध्यान में रखते हुए मैंने यहाँ पे 150 प्लस 25 आवर्स एडिशनल प्रैक्टिस जो टॉपिक के साथ साथ ही क्वेश्चंस कवर कर लिए जाएंगे, ऐसे टोटल 175 आवर्स का बैच मैंने डिजाइन किया है। और मेरे 21 इयर्स का एक्सपीरियंस ये कहता है कि ये मोस्ट रीजनेबल टाइम है अगर आपका टारगेट अबव 70 अबव 80 यहाँ पे IDT में होगा और आप बहुत अच्छा स्कोर कर सकते हो IDT में। चलिए तो ओके यहाँ ये रही ड्यूरेशन की। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो कंप्लीशन डेट, बेटा यहाँ कंप्लीशन डेट जो है फिफ्टींथ नवंबर तक हमारा बैच चलेगा, क्योंकि इन बिटवीन दिवाली भी है, तो सारे फैक्टर्स को कंप्लीट कंसीडर करके फिफ्टीन नवंबर तक हम ये बैच कंप्लीट कर देंगे। दूसरा, ये बैच कंप्लीटली अमेंडेड रहेगा, मतलब जो स्टूडेंट मई 25 एग्जाम के लिए अपीयर होने वाले हैं उनकी सारी अमेंडमेंट्स जो अप टू 31 अक्टूबर तक की होगी वो मैं कवर कर लूँगा। ओके, हाँ, उनको कट ऑफ डेट होती है 31 अक्टूबर। नेक्स्ट जो नवंबर 25 एग्जाम के लिए अपीयर होने वाले हैं तो मैं उनको ये कहूँगा कि आपको फाइनेंस एक्ट तो यही रहता है जो 24 का रहेगा, हाँ, आपको कुछ एडिशनल नोटिफिकेशंस और सर्कुलर्स होते हैं अप टू 30 अप्रैल 2025 तक, तो आप ये बैच ले सकते हो। और यहाँ पे जो एडिशनल नोटिफिकेशन या सर्कुलर्स है उनके लिए 2 से 3 लेक्चर्स एक्स्ट्रा हो गए जो आपके एग्जाम के 3 महीने पहले इंस्टीट्यूट की स्टैट्यूटरी अपडेट्स आने के बाद कवर कर लिए जाएंगे।
तो बिल्कुल आप बिंदास ये बैच लगा सकते हो। ना अब हम देखेंगे इसमें हम टॉपिक्स क्या कवर करेंगे। तो टॉपिक्स जीएसटी जो आपको 80 मार्क्स का होता है, कस्टम्स जो आपको 15 मार्क्स का होता है और फॉरेन ट्रेड पॉलिसी आपका 5 मार्क्स का होता है। तो इसमें पेपर नंबर 5 हमारा कंप्लीट कवर होगा। साथ साथ में जीएसटी के जो यहाँ पे रिलेटेड केस स्टडी है इन पेपर 6 वो भी हम कवर करने जा रहे हैं। सो बेटा ओके, यहाँ <coughs> आपके दोनों कवर हो रहे हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं मटेरियल की। दोस्तों आपको मटेरियल जो है रेगुलर मैट मिलेगा जो हमारे इंस्टीट्यूट के मटेरियल के बेस पर बनाया गया है। ये रेगुलर मैट जो है बहुत अच्छा समराइज किया हुआ है। अगर आप देखोगे तो टेबुलर फॉर्म में और यहाँ पे पॉइंट वाइज मैनर में इसको बहुत अच्छे से मैंने डिजाइन किया है। मटेरियल से रिलेटेड मेरा जो है सेपरेट वीडियो आएगा जो जरूर देखिएगा आप। ओके, मटेरियल के इतने अच्छे यूनिक फीचर्स है जो आपको एग्जाम में बहुत काम आते हैं और यहाँ बहुत सारे स्टूडेंट्स को भी ये बेनिफिशियल हुआ है। तो stay tune with my YouTube channel, तो आपको जो है मटेरियल से रिलेटेड भी मैं एक वीडियो बना के दूंगा। नाउ रेगुलर मैट जो है इसमें टोटल 3 मॉड्यूल है। जीएसटी रेगुलर मैट के 2 मॉड्यूल है और कस्टम फॉरेन ट्रेड पॉलिसी का एक मॉड्यूल है। रेगुलर मैट में हम थेरी तो बहुत अच्छे से इनडेप्थ में कॉन्सेप्ट को कवर करेंगे, साथ साथ में ओके हर कॉन्सेप्ट से कनेक्टेड मैंने क्वेश्चंस बनाए हैं which have taken the questions from past examination questions, या फिर जो 14 मार्क्स के क्वेश्चंस आते हैं या पेपर 6 के क्वेश्चंस है उसका जो एक्सट्रैक्ट पार्ट है रिलेटेड टू our topic वो उसके स्पेशल मैंने क्वेश्चंस बनाए हैं और हर टॉपिक से कनेक्टेड क्वेश्चंस ले लिए हैं। तो रेगुलर मैट में ये क्वेश्चंस जब आप मेरे साथ सॉल्व करोगे तो ये क्वेश्चन सॉल्व करने के बाद आपको एक सुपर कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि आप एग्जाम का कोई भी क्वेश्चन अच्छे से सॉल्व कर सकते हो। इस बार का मटेरियल स्पेशली बहुत मैंने अलग डिजाइन किया है। ओके, तो जरूर आप वो वीडियो देखिएगा। ना नेक्स्ट हम बात करते हैं यहाँ पे ओके क्वेश्चन की। दोस्तों आपने मेरे साथ क्लास कर लिया, लेकिन क्या होता है कि कॉन्फिडेंस तभी आता है जब आप खुद सेल्फ प्रैक्टिस करते हो। और मैंने पूरा क्वेश्चन बैंक बनाया हुआ है जिसमें 600 प्लस क्वेश्चन है for GST and customs including foreign trade policy. So दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस तो हम कभी साथ में करेंगे, ओके, प्लस मैं आपको कंटिन्यूअस होमवर्क दूंगा जो आपको मेरे साथ करना है और ऐसे 600 प्लस क्वेश्चंस भी हम साथ साथ में एक बैच के साथ कंप्लीट करेंगे। क्या बात है। तो यस, आपको अगर यहाँ पे IDT में मेरे साथ बहुत अच्छे से करना है तो यही टारगेट रखना है इस बार 80 पार। चलिए इंपॉर्टेंट क्या हो जाता है बेटा कि रेगुलर मैट जो है यहाँ अराउंड 500 पेजेस का होगा, क्वेश्चन हो गए, इतना सारा मटेरियल कंटेंट जो है एग्जाम के एक महीने पहले पढ़ना मुश्किल हो जाता है। तो यस, उसके लिए बेटर रिटेंशन के लिए एक समरी बुक होता है जिसे मैं चार्ट बुक कहता हूँ। सो दोस्तों ये जो चार्ट बुक है ओके, इस बार का कुछ स्पेशल है। ये चार्ट बुक जो मैं आपको प्रोवाइड करूंगा तो इसमें यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट चार्ट्स के लिए मैंने स्पेस रखा है और मेरे साथ आपकी राइटिंग प्रैक्टिस भी उसमें करवा लूंगा।
तो आप अपना चार्ट बुक इस बार बनाओगे जिसमें ओके कुछ कंटेंट प्रिंटेड रहेगा, कुछ कंटेंट पे मैं आपकी राइटिंग प्रैक्टिस करवा लूँगा। ये चार्ट आपको डेफिनेटली एग्जाम के पहले बहुत हेल्प करेगा। यहाँ जितने भी सीनियर्स हैं अगर आप पूछते हो तो यस, मेरा चार्ट बुक और क्वेश्चन एग्जाम के एक महीने पहले उनको बहुत हेल्प करता है और वो बहुत अच्छा भी स्कोर करते हैं। तो इसमें चार्ट बुक में आपको जीएसटी के दो चार्ट बुक मिलेंगे और कस्टम्स का एक मिलेगा। तो क्वेश्चनर में भी मैं आपको बता दूं जीएसटी के दो मॉड्यूल रहेंगे और कस्टम्स एफटीपी का एक मॉड्यूल रहेगा। तो इस तरह से पूरा सिलेबस जो है okay in depth concept, question practice और ओके रिटेंशन के लिए, बेटर रिटेंशन के लिए चार्ट बुक होते हैं, जिसके वीडियोस भी मेरे एग्जाम के पहले आते हैं, तब आप मेरे वीडियोस को रेफर करके भी रिवाइज कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, ये मैंने मटेरियल से रिलेटेड बता दिया। पर ओके एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताऊंगा कि पूरा मटेरियल एक साथ यहाँ पे शिप नहीं होगा। मटेरियल आपको दो या तीन शिपमेंट में आएगा। मोस्टली हम प्लान दो ही कर रहे हैं। ओके, पहले शिपमेंट में जीएसटी मैट का मॉड्यूल वन आएगा, ओके क्वेश्चनर वन आएगा और चार्ट बुक का ओके जीएसटी का वन आएगा। मतलब ये है कि आपको मेरे साथ, क्योंकि तीनों मटेरियल हमें लगेगा तो आपको तीनों मेरे साथ यहाँ पे ओके प्रैक्टिस भी करना है क्लास के साथ साथ। इसलिए मैं ये कहूँगा कि पहला शिपमेंट जो है आपको हाफ शिपमेंट आएगा और बाकी रिमेनिंग मटेरियल जो है आपको सेकंड शिपमेंट में आएगा। क्यों? क्योंकि आपको थर्टी फर्स्ट अक्टूबर तक की अमेंडमेंट्स अप्लीकेबल है और ओके अगर यहाँ पे फाइनेंस एक्ट 2024 का अमेंडमेंट्स इनकॉर्पोरेट करने के बाद भी अगर कोई notification circular up to thirty first October आते हैं तो मेरे पास ये स्कोप रहेगा कि मॉड्यूल टू आपको इशू करते वक्त वो सारे नोटिफिकेशन और सर्कुलर मैं कवर कर लूँ। तो चलिए दोस्तों, ओके इस तरह से मैंने आपको डिटेल जानकारी दे दी हमारे IDT in depth regular batch से रिलेटेड। नाउ नेक्स्ट जो है यहाँ पे मैं आपको एक बात बता दूं कि कुछ स्टूडेंट्स का ये इंक्वायरी होगी कि सर आपका fast track exam oriented batch जो है, इस तरह की बैच जो आती है जिसमें आवर्स थोड़े कम होते हैं, तो क्या उस तरह की कोई बैच आने वाली है? तो पहले मैं आपको ये सजेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपके पास अभी सफिशिएंट टाइम है और आप फर्स्ट टाइम IDT पढ़ रहे हो, इवन दो ऑफिस में आपका बहुत अच्छे से हुआ है, मैं स्ट्रांगली सजेस्ट करूँगा IDT in depth regular batch, जिसमें मैंने बहुत रिजनेबल टाइम दिया है। और मैं सच में कहता हूँ कि IDT के जो आप इस बार के क्वेश्चन पेपर देखो, ये ट्रिकी क्वेश्चंस ऐसे पूछे जा रहे हैं, इन सबको ध्यान में रखते हुए ओके एक सब जिसमें अच्छा स्कोर करने के लिए एक सफिशिएंट टाइम मैंने आपको दिया है। हाँ, कुछ स्टूडेंट्स को अगर ये नंबर ऑफ आवर्स ज़्यादा लगते हैं तो वो थोड़ा स्पीड में भी देख सकते हैं, ये ऑप्शन है। पर ये कोर्स लोगे तो आपका कुछ छूटेगा नहीं, एवरीथिंग विल बी कवर्ड। हाँ, मेरा फास्ट ट्रैक और एग्जाम ओरिएंटेड कोर्स जो है उसके बारे में आ, वो आ, यहाँ पे एग्जाम के बाद आएंगे, मतलब सॉरी ये जो बैच होने के बाद है in the month of November आएंगे, जिसके बारे में मैं डिटेल जानकारी आपको वीडियो में देते रहूँगा। लेकिन अभी ये जो बैच हमारा स्टार्ट होने वाला है वो फर्स्ट ऑफ अगस्त से स्टार्ट होने वाला है और मैं स्ट्रांगली आप सभी को सजेस्ट करना चाहूँगा, जो मेरे इंटर के स्टूडेंट्स हैं उनको भी सजेस्ट करना चाहूँगा, one of the best batch. हम पूरा फाइनल एडवांस लेवल पे देखने वाला है और इस बार IDT में अस्सी पार का टारगेट रखने वाला है। सो, दोस्तों आई होप आपको पूरा कंप्लीट जानकारी मिल गई होगी। So thank you so much. आपकी और कोई डाउट्स और क्वेश्चंस होंगे तो कमेंट्स में जरूर लिखिएगा, और कोई डाउट्स और क्वेश्चंस नहीं है तो एक कमेंट जरूर लिखिएगा जो आपका कॉन्फिडेंस बरकरार रखेगी, आपको मोटिवेट करेगी।
इस बार 80 पार, उसके नीचे हमें सोचना भी नहीं है। Thank you so much.